सोनम कपूर का फूटा गुसा फोटो शेरिंग अप इंस्टेग्राम से नाराज हुई सोनम कपूर आखिर क्यूँ आईए जानते है सोनम कपूर सोशिल मीडिया पर हमेशा किसी ना किसी वहाने सुर्ख्यों में बनी रहती है पिछले दिनों नेपोर्टिजम पर ये कहते हुए कि उन्हें अपने पिता अनिल कपूर की बेटी होने पर गर्व है ये सभी का अपना करम है वो ट्रोल हो गए थी इंस्टेग्राम, ट्विटर, हर जगा लोग उनकी खीचाई कर रहे थे कई बार ऐसा भी हुआ है कि उन्हें और उनके परिवार को मारने की धंकिया तक देने लगे थे लोग ऐसे ही एक डेट थ्रेट को लेकर सोनम कपूर के वहन रिया कपूर ने इंस्टेग्राम को रिपोर्ट किया था रिया को इंस्टेग्राम पर किसी यूजर ने जान से मारने की धंकि दी थी जब रिपोर्ट करने के बावजुन इंस्टेग्राम ने इस पर कोई आक्शन नहीं लिया तो सोनम कपूर ने इंस्टेग्राम को फटकार लगा दी है हुआ ये कि किसी ने रिया को उसकी इंस्टेग्राम पर जान से मारने की धमकी दी इसके बाद जब उन्होंने रिपोर्ट किया तो इंस्टेग्राम ने ये जवाब दिया ये कामेंट हमारे कम्यूनिटी गाइडलाइन्स के सीमा के बाहर नहीं है अगर आपको लगता है कि हमने कोई गलती की है तो दोबारा रिपोर्ट करें चुकि इंस्टेग्राम एक गलोबल कम्यूनिटी है तो हम समझते हैं कि लोग यहां खुद को अलग-अलग तरह से एक्सप्रेस करते हैं हम आपका feedback दूसरों के बहतर experience के लिए इस्तमाल करेंगे अगर आप उन्हें जिसने dead threat या गाली दी है को नहीं देखना चाहते तो उन्हें unfollow करें, mute करें या ब्लॉक कर दे We found that this comment likely doesn't go against our community guidelines If you think we did a mistake, please report again Ria wrote Instagram, seriously? Now let's have a look at the comment This has happened multiple times Of course I will block this individual But are you doing your part? Go keep this community safe Tap to see the comment Instagram के इस जवाब पर सोनम काफी भड़क गई उन्होंने बहन के report को नजर अन्दास करने के लिए उस चैट का स्क्रीन शॉट शेयर करते हुए Instagram को फटकार लगा दी उन्होंने लिखा Instagram को dead threat, guidelines और उनलंगन करना नहीं लगता है या फिर शायद उनकी टीम को हिंदी समझ नहीं आती Instagram doesn't think that threat is a violation or their India team can't read हिंदी सोरम से पहले रिया ने भी Instagram को जवाब दिया था उन्होंने लिखा था Instagram क्या सच में? चलिए एक बार comment को देखे ये एक नहीं कई बार हुआ है बिलकल मैं उस प्यक्ति को block करूँगी लेकिन क्या आप इस community को सुरक्षित रखने के लिए अपने हिस्से का काम कर रहे है तीसरी बार रिया ने लिखा मैं बे मतलब की hateful comment करने वालों को block करने में बहुत खोश हूँ लेकिन मुझे इसलिए गुसा आ रहा है कि that threat आपकी community guidelines के खिलाफ नहीं है वेल सोनम कपूर के tweet से पता चला है कि वो बहुत भड़की हुई है वो चाहती थी Instagram action ले लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्या आपको भी ये गलत लगा Do let us know your thoughts Also do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube